Hi folks, welcome to Gummy Kirti channel and आप सब लोग कैसे हैं? तो आज की जो ये वीडियो है काफ़ी स्पेशल होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि ये Part Time Work कोई भी कर सकता है। जी हाँ, बच्चा बच्चा ये Part Time Work कर सकता है। बट अगर आप ज़्यादा ही छोटे हो, लाइक आपकी जो एज है 15 से नीचे है, तो I would suggest कि आप अभी खेल कूद एंड मज़े में फोकस करो, ना कि अर्निंग में। बट अगर आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है एंड आप अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहते हो थोड़ा कुछ पार्ट टाइम अर्निंग करके, तो ये बेस्ट अर्निंग वे है आप सभी लोगों के लिए। यहाँ पे कोई एज बार नहीं है, तो यहाँ पे अगर आप 13 साल के हो, 12 साल के हो, 15 साल के हो, किसी भी एज के हो, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये काम सीख के जो कि मैं आपको दिखाने वाली हूँ, आप बहुत अच्छी पार्ट टाइम अर्निंग कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो स्किल है बस आपको वो सीखना है एंड मैं आपको डेमो वर्क भी दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में, ताकि क्वेश्चन मार्क ना रहे। आप बोलोगे कि Gummy Kirti ना मैं ये तो बता दी कि काम क्या है, कितनी अर्निंग है और कितने लोग अर्न कर रहे हैं, कितनी अर्निंग कर रहे हैं, बट काम करना कैसे है ये कौन बताएगा। तो इसलिए मैं आपको डेमो वर्क भी करके दिखाने वाली हूँ ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। एंड अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। एंड अगर आपको मेरी जर्नी जाननी है कि मैंने कैसे स्टार्ट करी अपनी जर्नी, मैं क्या करती थी इससे पहले, तो please write tell me about your journey या tell me your journey, comment section में लिखो एंड मैं उस पर एक अलग वीडियो बनाऊंगी आप सभी लोगों के लिए। ठीक है, तो ये जो Part Time Work है, क्या इसमें स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, जैसे मैंने कहा कि एज बैरियर नहीं है, तो अगर आप स्टूडेंट हैं, टेंथ में हैं, एट्थ में हैं या इलेवेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, अभी आप एजुकेशन अपनी पूरी कर रहे हैं, तो भी आप ये काम सीख सकते हैं side by side and side by side he earning अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। क्या हाउस वाइफ यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, यहाँ पे आपको बस 2-3 घंटे देने हैं। अगर आप 2-3 घंटे देते हैं और आप बहुत ही अच्छा स्किल ये लर्न कर लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी अर्निंग आप कर सकते हैं। यहाँ पे जो पर आवर अर्निंग है वो 500 से 600 रुपीज़ है इनिशियली, बट जैसे ही आप एक्सपर्ट बन जाते हैं इस काम में, आप अपने मन मुताबिक पैसा ले सकते हैं, पैसा मांग सकते हैं अपनी सर्विस का। हज़ार पर हज़ार रुपीज़ पर आवर या 1200 पर आवर, जितना भी आपको चाहिए आप उतना ले सकेंगे। ठीक है, क्या यहाँ पे फुल टाइम एम्प्लॉय जो कि ऑलरेडी कहीं काम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम ऑफिस या होम, वो अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, कोई भी अप्लाई कर सकता है। आपको दिन में बस 2-3 घंटे निकालने हैं अपने स्केड्यूल में से, ताकि आप ये काम सीख सको और फिर काम कर सको। तो अगर आप 2-3 घंटे निकाल सकते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। इससे ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं पता कि है कि नहीं है आपके आसपास। तो यहाँ पे ये जो जॉब है, ये जो Part Time Work है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है आपके लिए, अर्निंग भी काफ़ी अच्छी है। अगर मैं बात करूं कि लैपटॉप की ज़रूरत है या फ़ोन से ये काम हो जाएगा, तो अगर आपके पास लैपटॉप है तो बहुत अच्छी बात है, आप लैपटॉप से ये काम कर सकते हैं, ईजी पड़ेगा आपके लिए। नहीं तो अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो आप स्मार्टफोन से भी ये काम कर सकते हैं। और मैं आपको स्मार्टफोन से ही करके दिखाने वाली हूँ, क्योंकि जिनके पास लैपटॉप नहीं है, मुझे नहीं चाहिए कि आप इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है। तो ज़ीरो इन्वेस्टमेंट के साथ मैं ये Part Time Work लाई हूँ एंड बहुत सारी मैंने आपको Part Time Work बताए हैं जहाँ पे ज़ीरो इन्वेस्टमेंट, आपको एक भी पैसा खर्च नहीं करना है, बल्कि आपको पैसा मिलेगा काम करने का, ठीक है। तो ये ज़ीरो इन्वेस्टमेंट है, ये एक और बेनिफिट है आपके लिए कि ये जो काम है यहाँ पे आपको ज़ीरो इन्वेस्टमेंट करनी है, आपको बस स्किल लर्न करना है, जो कि मैं सिखाने वाली हूँ, बताने वाली हूँ इस वीडियो में। एंड वो स्किल सीखते ही आप बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और क्या यहाँ पे इंटरव्यू की ज़रूरत है? जी नहीं, कोई आपका इंटरव्यू नहीं होगा, कोई आपसे लंबा चौड़ा आपका रिज्यूमे नहीं मांगेगा अगर आपके इंटरव्यू स्किल्स अच्छे नहीं हैं। तो ये तो बेस्ट बात है आपके लिए कि आपको इंटरव्यू देना ही नहीं पड़ेगा, बस आपको अपना काम दिखाना है कि मेरे को ये काम आता है, इतने अच्छे से काम आता है, एंड आपको हायर कर लिया जाएगा और आपको काम दे दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको अपने काम पे फोकस करना है, आपको प्रैक्टिस करनी है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस आप करेंगे आपके लिए बेनिफिशियल है। एंड मैं पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ कि काम कैसे करना है, कहाँ से काम उठाना है और फिर आ, कैसे आप अपना पोर्टफोलियो बनाओगे अपने काम का, ठीक है। अगर वो पोर्टफोलियो आप सेंड करते हो किसी को भी तो वो आपका काम देखेगा कि कितना अच्छा आप काम करते हो, क्या क्या काम किया है, एंड उसके बेसिस पे आपको हायर करेंगे, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करती हूँ एंड आपको बताती हूँ कि अभी जो लोग काम कर रहे हैं ये वो कितना अर्निंग कर रहे हैं, एंड अगर आप उनके लेवल पे पहुंच गए तो आप कितना अर्न कर सकते हैं, आपको एक आइडिया मिल जाएगा। उस अकॉर्डिंग आप ये जॉब स्टार्ट कर सकते हैं, ये काम स्टार्ट कर सकते हैं। So let's go.
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉफ़ी ई बिजनेस लोगो डिज़ाइन करते हैं, लोगो डिज़ाइनर हैं, थर्टी डॉलर पर आवर ये फेच करते हैं, ठीक है। इनका जो लोगो मेकिंग की सर्विस है उसके लिए थर्टी डॉलर पर आवर लेते हैं। ऐसे ही अगर मैं इंडिया की बात करूं कि इंडिया में कौन है और कितना लेते हैं, तो यहाँ वरुण के हैं, इंडिया से हैं, फिफ्टीन डॉलर पर आवर ये लेते हैं लोगो डिजाइनिंग का, और ये हैं इंडिया से। मतलब ग्यारह सौ रुपीस पर आवर का ये लेते हैं। और अगर इनके पास पांच प्रोजेक्ट आ जाते हैं दिन के तो ये कितना कमा लेते हैं, फाइव थाउजेंड पर डे की इनकी अर्निंग है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि और कौन है इंडिया से और कितना कमा रहे हैं वो, कितना उनकी अर्निंग है।
तो फोक्स, मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है कि कितने लोग कितनी अच्छी अच्छी अर्निंग कर रहे हैं, एंड ये वो लोग हैं जिनको जिनको एक साल हो गया है ऑलरेडी काम करते करते, ठीक है। पहले इन्होंने स्किल सीखा, एक्सपर्ट बने और फिर इन्होंने काम उठाना स्टार्ट कर दिया, एंड ये काफ़ी अच्छी अर्निंग कर रहे हैं, करोड़ों में कमा रहे हैं पर ईयर, ठीक है। तो अगर आप भी इतना अच्छा कमाना चाहते हैं तो ये आगे वीडियो देखो जहाँ पे अभी मैं बताने वाली हूँ कि कैसे ये काम करना है। फिर हम चलते हैं कि आपको अपना पोर्टफोलियो कैसे बनाना है, कि आपका
जो भी काम है वो आप कहाँ पे रखेंगे, ठीक है। सो चलते हैं।
तो फोक्स, अगर आपको ये काम स्टार्ट करना है तो आपको canva खोलना पड़ेगा। canva पे जाके आपको टाइप करना है लोगो। लोगो टाइप करोगे तो आपको बहुत सारे सजेस्टेड टेम्पलेट मिल जाएंगे सिक्सटी थाउजेंड के अराउंड, ठीक है। तो यहाँ पे लोगो मेकिंग का काम है एंड ये जो अगर आप काम सीखना चाहते हैं तो canva बेस्ट है आपके लिए, ठीक है। तो canva पे ऑलरेडी बने हुए टेम्पलेट्स होते हैं, बस आपको उनमें से किसी एक को चूज़ करना है और आप उसे अपने अकॉर्डिंग पूरा चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, एलिमेंट चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ये वाला लोगो है, ये मेरे को पसंद आया तो मैंने ये चूज़ किया है।
जो भी टेम्पलेट आपको पसंद आया बस आपको उस पर क्लिक करना है और वो टेम्पलेट खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप कुछ भी चेंज कर सकते हो। ये जो टेक्स्ट है मैं ये चेंज कर सकती हूँ, इसके पीछे जो ग्रे बैकग्राउंड है मैं वो चेंज कर सकती हूँ, पूरा जो बैकग्राउंड है मैं वो चेंज कर सकती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा आपको चेंजेस करके दिखाऊंगी कि कैसे आपको काम करना है। फॉर एग्जांपल आपको ये जो बैकग्राउंड है इसका कलर चेंज करना है तो ये सिलेक्ट करना है आपको और कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद जो भी आपको लग रहा है कि आपको कलर चाहिए वो कलर आप चूज़ कर सकते हैं। फिर मैं चलती हूँ कि ये जो ग्रे कलर का लैली बिल के पीछे जो ये ग्रे कलर का बैकग्राउंड है ये मुझे चेंज करना है, तो इस पे क्लिक करूँगी और यहाँ पे कलर्स का ऑप्शन नहीं है तो फिल्टर्स पे मैं क्लिक करूँगी और यहाँ पे फिल्टर्स मैं अगर चेंज करूँगी तो आपको दिखेगा कि कलर भी यहाँ पे चेंज हो रहा है, ठीक है। ब्लू, लाइट ब्लू, ऐसे ऐसे कलर चेंज हो रहा है। तो ये मेरे को काफ़ी अच्छा लगा कॉम्बिनेशन, तो ये मैंने चूज़ कर लिया है, ठीक है। अब इसको आप प्लेस भी कर सकते हो, अगर आपको ऊपर करना है ऊपर कर सकते हो, नीचे करना है नीचे कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे टेक्स्ट भी आप चेंज कर सकते हो और यहाँ पे आपको अगर कुछ एलिमेंट यहाँ पे डालना है, जैसे आपको ये सैलून बिजनेस के लिए बनाना है तो यहाँ पे एलिमेंट्स पे जाओगे, एलिमेंट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सैलून लिखोगे ऊपर, ठीक है। सैलून लिखने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे एलिमेंट्स दिख जाएंगे जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे सी ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे ही सैलून रिलेटेड एलिमेंट्स ग्राफिक्स यहाँ पे दिख जाएंगे एंड आप चूज़ कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता है। जैसे बहुत सारे यहाँ पे अच्छे अच्छे क्रिएटिव्स मौजूद हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ प्रो हैं जिसके लिए आपको पे करना पड़ेगा, बट फ्री वाले भी हैं जिस पे प्रो नहीं लिखा हुआ है, मतलब वो फ्री हैं, ठीक है। यहाँ पे ये मैं गर्ल जो है ये चूज़ कर लिया मैंने और ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा, सैलून पर्पज़ के लिए काफ़ी अच्छा है। तो ये आप साइज़ भी इसका छोटा कर सकते हो, बस ऐसे आप ऐसे जो सर्कल वाला पॉइंट है इस पर ड्रैग करना है अंदर की तरफ, तो ये रीसाइज़ भी हो जाएगा आपके अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर आपको ये पसंद नहीं आ रहा है या आपको और भी कुछ ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हो, यहाँ पे कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। जैसे भी आपको क्रिएटिव बनाना है लोगो आप वो देख सकते हो, ठीक है। सैलून बिजनेस है तो यहाँ पे आपको सिजर्स या कोम जो है वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फेशियल वाला यूज़ कर सकते हो।
जैसे भी आपको ठीक लग रहा है, जो भी आपके क्लाइंट को चाहिए, ठीक है, जो जो भी आपकी कंपनी का रिक्वायरमेंट है, तो आप उनसे भी पूछ सकते हो कि आपको कैसे रिक्वायरमेंट है। तो ये करने के लिए जैसे ये वाला मैंने चूज़ कर लिया, बट मेरे को इतना अच्छा लग नहीं रहा है, इसके साथ जा नहीं रहा है एक्चुअली, ठीक है, लोगों के साथ नहीं जा रहा है, तो आपको थोड़ा यहाँ पे क्रिएटिविटी भी यूज़ करनी पड़ेगी कि किसके साथ क्या जा रहा है क्या नहीं जा रहा है, ठीक है, ये अच्छा लग रहा है कि नहीं अच्छा लग रहा। और डिफ़िकल्टी ये है कि मैं पोजीशन कहाँ पे करूँ इसे, ठीक है। तो ये मैंने डिलीट कर दिया है, मैं कुछ और यहाँ पे चूज़ करती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, वो तो मैंने प्रो वाला चूज़ कर लिया था, प्रो के लिए आपको पे करना पड़ेगा, बट आप फ्री वाले जो ये हैं जिस पे प्रो नहीं लिखा हुआ, फ्री वाले एलिमेंट्स भी आप इजीली यूज़ कर सकते हो, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है। ये जो गर्ल हैं ये भी फ्री वाली हैं, ठीक है, ये भी मेरे को काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पे, तो ये फ्री एलिमेंट मैंने चूज़ कर लिया है, बट ये पोस्टर में जाएगा, ये लोगो में नहीं जाएगा, तो ये ध्यान में रखना कि आप लोगो बना रहे हो, पोस्टर नहीं, ठीक है। तो मैं इसी के साथ जाऊंगी, इसी को मैं देखूंगी कि कहाँ पे इसको प्लेस करूँ ताकि ये अच्छा लगे, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा अच्छा लग रहा है, तो यहाँ पे मैंने प्लेस कर दिया है इसको। और ये जो टेक्स्ट है ये मैं थोड़ा एडजस्ट कर देती हूँ ताकि ये लोगों के साथ, ये जो आइकन है इसके साथ जाए, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। canva बहुत ही ज़्यादा इजी है, ठीक है। आपको ये स्टार्टिंग में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, बट जैसे ही आप यहाँ पे प्रैक्टिस करोगे और ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तब आप सीख जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप हर चीज़ चेंज कर सकते हो, साइज़ चेंज कर सकते हो। यहाँ पे ये जो टैगलाइन है ये मैं चेंज कर देती हूँ, ठीक है, यूनिसेक्स सैलॉन कर देती हूँ इसको, ताकि दूसरों को पता चले कि हाँ ये फॉर मैन एंड लेडीज़ दोनों हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कर दिया है और ये फिर आप सेव कर सकते हो। ऊपर आपको जाना है, इस आइकन पे क्लिक करना है। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद पीएनजी नहीं जेपीजी यहाँ पे चूज़ करना है, क्योंकि पीएनजी काफ़ी हैवी फाइल होती है, तो जेपीजी आप यूज चूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपकी गैलरी में आ जाएगा। गैलरी में आने के बाद आप अपने क्लाइंट को या आप जिस कंपनी के लिए काम कर रहे हो उनके मैनेजर को सेंड कर सकते हो, जो भी आपका रिपोर्टिंग मैनेजर है। अभी मैंने अपने सैलून के लिए भी काफ़ी लोगो ट्राई करे थे, तो मैं आपको एक बार वो दिखा देती हूँ आपको कैसा लगा है। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको कौन सा अच्छा लग रहा है, ठीक है। मुझे लोगो फाइनलाइज भी करना है, तो आप सभी लोगों की हेल्प भी हो जाएगी। तो यहाँ पे ये है एक, बट मेरे को समझ नहीं आया था कि इसको कैसे डिज़ाइन करूँ, तो ये मैंने छोड़ दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये जो मैन वाला हेयर वाला एलिमेंट है ये मैंने चूज़ किया था ताकि पता चले लोगों को कि यूनिसेक्स है, ठीक है, फॉर मैन एंड लेडीज़ दोनों के लिए सैलून है। तो ये मैंने हटा दिया था, मैंने इस पर आगे कुछ काम नहीं किया था कि क्योंकि एलिमेंट जो है अपने प्लेस पे लग ही नहीं रहे थे, तो मैंने दूसरा देखा था। तो दूसरा जो था वो था ये वाला। तो ये वाला मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसमें जो ये सर्कल है ये काफ़ी मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है, लग्जरी टाइप, ठीक है। तो सर्कल को अगर मैं बड़ा करूँ तो ऐसे कुछ लगेगा। तो आपको ये सेकंड वाला अच्छा लगा कि फर्स्ट वाला, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। तो ये भी लोगो मैंने ट्राई किया था, तो इसमें हर एलिमेंट मैं चेंज कर सकती हूँ। मैट्रिक्स सेवन मैंने खुद लिखा था, यूनिसेक्स सैलॉन मैंने खुद लिखा था, ठीक है। टेक्स्ट आप फॉन्ट देख सकते हो, चूज़ कर सकते हो, उसका साइज़ अलग कर सकते हो, ठीक है। ये जो सर्कल है इसको भी डिलीट कर सकते हो अगर आपको ऐसा नहीं चाहिए। जो एलिमेंट है, ये जो गर्ल है और ऊपर जो मैन वाला ट्रायंगल में आइकन है, ये भी चेंज कर सकते हो, कलर भी चेंज कर सकते हो।
कलर जो आपके अकॉर्डिंग अच्छा लग रहा है आप वो चूज़ कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे थोड़ा ग्रीनिश वाला मूवमेंट करती हूँ, ये जो रेड वाला है, ठीक है। यहाँ पे मुझे ग्रीन भी काफ़ी कूल लग रहा है तो मैं ग्रीन के साथ जा रही हूँ, ठीक है। तो आपको ये वाला कैसा लग रहा है सेकंड लोगो, ये मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। और ये सेव कर सकते हो फिर आप, अगर आपको और भी फर्दर चेंजेस करने हैं तो आप फर्दर चेंजेस कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पे मैंने एक और लोगो ट्राई किया था, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। वो थोड़ा सिंपल सा था और पर वो भी मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, ठीक है। ये था। और ये जो लोगो मैंने बनाए हैं वो मैंने टेम्पलेट से ही चूज़ करे थे और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंजेस करे हैं। तो फोक्स बहुत ही आसान है लोगो बनाना, अगर मेरे जैसा बंदा भी लोगो बना सकता है तो आप तो बहुत अच्छा लोगो बना पाओगे, ठीक है। तो मेरी क्रिएटिविटी भी थोड़ी कम है और मुझे ये थोड़े यूज़ भी करने नहीं आते, बट विद टाइम एक साल लग गया मुझे ये सीखने को। तो आप तो एक वीक में ही सीख जाओगे canva एंड इतने अच्छे लोगो आप इससे ज़्यादा अच्छे लोगो बना पाओगे।
तो फोक्स, जब आप किसी कंपनी में अप्लाई करेंगे या बिड कर रहे हैं फ्रीलांसिंग वेबसाइट में, तो आपको अपना पोर्टफोलियो चाहिए जहाँ पे आपके सारा वर्क है। जो कंपनी आपको उस लिंक को ओपन करके आपका काम देख सकती है या जो क्लाइंट है आपका काम देख सकता है। तो अपना पोर्टफोलियो बनाने के लिए आप यूज़ करोगे बी हैंड्स अकाउंट। बी हैंड्स आपको डाउनलोड करना है अपने प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से कर सकते हैं। बी हैंड्स डाउनलोड करने के बाद आप अपनी ईमेल आईडी चूज़ करेंगे, ठीक है। इस ईमेल आईडी से आपको यहाँ पे अपना प्रोफाइल बनाना है। प्रोफाइल बनाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको बस एक फील्ड चूज़ करनी है कि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग में जाना चाहते हैं या कैसे आपको पोस्ट चाहिए अपने फीड पे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको अपलोड करना है अपना काम, जैसे मैंने लोगो बनाया तो मैं लोगो यहाँ पे अपलोड करना चाहती हूँ, तो आपको क्या करना है, ये जो बटन है प्रोफाइल वाला आइकन है, प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे प्लस बटन दिख जाएगा, प्लस पे क्लिक करोगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ग्रांट फ़ोटो एक्सेस देना है इस ऐप को, ताकि ये सारी फ़ोटोज़ एक्सेस कर सके, ठीक है। और वहाँ से आप चू-, चूज़ करोगे अपना फ़ोटो। यहाँ पे ये जो लोगो है मैं ये सिलेक्ट कर रही हूँ। यहाँ पे लोगो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मुझे टाइटल डालना है कि टाइटल में क्या है, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ सैलॉन बिजनेस लोगो, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ। यहाँ पे आपको टैग्स डालने हैं, ठीक है, कॉमा करके आप सेपरेट कर सकते हैं टैग्स। यहाँ पे मैं लोगो डाल रही हूँ अभी। तो क्रिएटिव फील्ड आपको चूज़ करना है तो ग्राफिक डिज़ाइनिंग यहाँ पे डाल रही हूँ मैं, और, और भी चीज़ आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन हो गया है तो ऊपर पब्लिश वाला ऑप्शन जो है उस पर क्लिक करेंगे।
पब्लिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी ये जो लोगो है, ये पोस्ट जो है ये पब्लिश हो जाएगा। फिर यहाँ पे व्यू प्रोजेक्ट पे जाके आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। वो लिंक आप शेयर कर सकते हैं अपनी कंपनी के साथ, रिक्रूटर के साथ, क्लाइंट के साथ, जिसके साथ भी आप अपना करियर स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, या आप प्रोजेक्ट ले रहे हैं। तो यहाँ पे कॉपी करके लिंक आप उनको सेंड कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, ईमेल आईडी में, कहीं पे भी आप सेंड कर सकते हैं, बस आपके पास लिंक आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे आप व्यूज़ भी देख सकते हैं कि कितने व्यूज़ आए, कमेंट कितने आए हैं, अप्रिसिएशन मतलब लाइक्स कितने हैं, थम्स अप कितने हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत ही अच्छा ये प्लेटफॉर्म है आपके लिए अगर आपको पोर्टफोलियो बनाना है। यहाँ पे मैं दूसरा भी लोगो जो मैंने बनाया था वो मैं अपलोड करके आपको अब दिखा देती हूँ। यहाँ पे दोबारा आपको प्लस आइकन पे जाना है, यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है, फिर ये मैं लोगो सेलेक्ट कर रही हूँ। यहाँ पे यहाँ पे टाइटल डाल रही हूँ मैं, ब्यूटीफुल लोगो फॉर सैलॉन, ठीक है।
फिर यहाँ पे टैग्स में आप डालेंगे ग्राफिक डिज़ाइनिंग डाल सकते हैं, लोगो डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। फील्ड आप चूज़ करेंगे ग्राफिक डिज़ाइनिंग और यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन आ जाएगा आपके पास। पब्लिश करके आप रिव्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे, रिव्यू प्रोजेक्ट पे जाने के बाद कॉपी लिंक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, ठीक है। जिसके साथ भी आपको शेयर करना है शेयर कर सकते हैं। कंपनीज में अप्लाई कर रहे हैं तो कंपनीज के साथ शेयर कर सकते हैं। इंटर्नशाला पे आप अपडेट कर सकते हैं ये वाला लिंक, ये वाला लिंक बीहेंस का।
सो फोक्स, मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दी है, काम क्या है, कैसे करना है, अभी जो लोग हैं काम कर रहे हैं वो कितना कमा रहे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, आलस मत करना if you are new to Gummy Kirti channel. And अगर आप पुराने हैं तो आपको क्या करना है, शेयर करना है एंड कमेंट करना है। अगर आपको मेरी जर्नी के बारे में जानना है तो you have to comment, please tell your journey, ताकि मैं आपको जर्नी के बारे में बता सकूं। एंड मैं एक और चीज़ ला रही हूँ, मैं टॉप सब्सक्राइबर्स मैं बताऊंगी वीकली, ठीक है। तो अगर आपको टॉप सब्सक्राइबर बनना है, मैं आपका नेम भी रिवील करूंगी अपनी वीडियो में, तो आपको क्या करना है, please tell me your journey comment section में लिखना है, ठीक है, ताकि मैं आपको बता सकूं। एंड आपको ये भी बताना है कि आप ये काम कि आप अभी करंटली क्या काम कर रहे हैं, फुल टाइम पार्ट टाइम क्या काम कर रहे हैं, ताकि मैं चूज़ कर सकूं कि टॉप परफॉर्मर्स, ताकि मैं चूज़ कर सकूं top subscribers on Gummy Kirti channel. So thank you so much and well and see you all next video में। Bye bye.